हेलो फ्रेंड्स, welcome here. मैं फिर से आ गई आपके लिए एक न्यू पिक कार्ड रीडिंग लेकर। एंड आज की रीडिंग का टाइटल है कि जो भी लोग अपने आप को spiritual journey में समझते हैं, चाहे वो soulmate connection में हैं, चाहे वो twin flame connection में हैं, वो किसी भी कनेक्शन में हैं, पर उनको पता है कि वो एक spiritual journey पे वर्क कर रहे हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपनी journey में kahan पर हैं, ठीक है। आप अपनी journey में kahan पर हैं ये जानने के लिए थ्री पाइल्स हैं। Pile number one crown chakra, pile number two third eye chakra, pile number three throat chakra. आप अपने intuition से कोई भी एक पाइल सिलेक्ट कर सकते हैं। आफ्टर डेट आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए टाइम स्टैम्प्स पर जाइए एंड वहाँ पर जाने के बाद आप लोग वीडियो को वहाँ से फॉरवर्ड करके अपनी journey चेक कीजिए कि आप अपनी spiritual journey में, आप अपनी love life की journey में एंड आप अपनी सोलमेट और twin flame connection में kahan पर हैं, कौन सी स्टेज पर हैं, क्या फेस कर रहे हैं एंड आप इस journey में कैसे आगे बढ़ सकते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको डिटेल में बताऊंगी ये सब चीज़ें इस वीडियो के थ्रू। एंड अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। Please subscribe my channel and click the bell icon so that जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड जोन सा पाइल आप लोग सिलेक्ट करें उसको ज़रूर चेक करें, अगर वो रेजोनेट ना करें तो आप बचे हुए पाइल भी चेक कर सकते हैं। और अगर आपको आपके रिलेशनशिप के रिगार्डिंग मोर क्लैरिटी चाहिए तो आप लोग अपने पर्सनल सेशंस बुक करवा सकते हैं, जिसमें आप अपनी spiritual journey, अपने relationship, career, business, job, government job, ठीक है, आपके कौन से चक्रा बैलेंस हैं, कौन से इम्बैलेंस हैं, क्या रेमेडीज़ हैं एंड आपकी life में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने के लिए क्या रेमेडीज़ हैं, कुछ भी प्रॉब्लम आपको life में है उसके रिगार्डिंग आप लोग सेशंस बुक करवा सकते हैं। एंड सिर्फ अपनी life के रिगार्डिंग रीडिंग करवा कर रेमेडीज़ लेकर आप लोग अपनी life को बेटर बना सकते हैं। I hope कि आप लोगों ने आपका पाइल, आपका कार्ड चूज़ कर लिया होगा। तो चलते हैं हम रीडिंग पर। Welcome pile one, जिन्होंने भी ये क्राउन चक्रा का कार्ड चुना है, देखते हैं कि उनके कार्ड्स क्या कह रहे हैं, वो अपनी life में spiritual journey में kahan पर हैं। Let's we check. सबसे पहला जो कार्ड आया है वो आया है the hierophant. Hierophant again spirituality को बताता है। तो ये कार्ड मुझे बता रहा है कि आपने spiritual journey में चीज़ों को काफ़ी अच्छे से समझना शुरू कर दिया है। आप में से कुछ लोगों ने ऑलरेडी लोगों को गाइड करना शुरू कर दिया है। आप में से कुछ लोग टैरो रीडर्स हैं, कुछ लोग हीलर्स हैं, कुछ लोग spiritual वर्क में इतना आगे uh, कदम रख चुके हैं कि इससे आप सिर्फ खुद को हील नहीं करते बल्कि औरों को भी हील करते हैं, ठीक है। एंड ये देखते हैं आपके नेक्स्ट कार्ड्स क्या बताते हैं। राइडर वेट्स के कार्ड हैं ये।
Five of cups, ace of cups and the next card is eight of pentacles. ठीक है, तो गाइज इस spiritual journey में अभी भी सम टाइम आप लोगों को एक सैडनेस फील होती है, एक ऐसा मोमेंट बीच बीच में आता है कि जब आपकी एनर्जी इम्बैलेंस हो जाती है, आपको लगता है कि कोई रिश्ता जो है आपको सपोर्ट नहीं करता, बीच बीच में आप नेगेटिव हो जाते हैं, बट डिवाइन इन दिनों आपकी काफ़ी हेल्प कर रही है। जिस भी चीज़ को लेकर आपको कन्फ्यूज़न होती है, जिस भी चीज़ को लेकर आपको परेशानी होती है, डिवाइन आपको उसी टाइम उसका सॉल्यूशन बताती है, उसी टाइम उसकी गाइडेंस बताती है। आपकी लाइफ में वो क्यों हो रहा है, एकदम से डिवाइन की तरफ से आपको मैसेजेस मिलते हैं। synchronicity हो सकती है, एंजल्स की गाइडेंस हो सकती है, एंजल के मैसेजेस हो सकते हैं, यूट्यूब की वीडियोस हो सकती है, कोई सॉन्ग हो सकता है, आपके पार्टनर का कोई रिप्लाई हो सकता है, आपके फैमिली का कोई एक्शन हो सकता है, जिससे आपको लगता है कि आपकी सैडनेस जो है कम हो गई, आप जिस कन्फ्यूज़न में थे वो कन्फ्यूज़न दूर हो गई, आपको आपके सवालों के जवाब मिल गए एंड आप अगेन फुल डिवोशन से spiritual journey में आगे बढ़ जाते हैं, आगे उस पर वर्क करने लगते हैं एंड जो आपके अंदर डीमोटिवेशन आया होता है वो डिवाइन की हेल्प से बहुत जल्दी दूर हो जाता है और आपकी एनर्जी फिर बैलेंस हो जाती है। हो सकता है आप में से कुछ लोगों को टू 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 काफ़ी दिखता हो एंड मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी भी आप लोग कुछ डिसीजंस जो है नहीं ले पा रहे हैं, लेकिन आप लोगों का जो क्राउन चक्रा है जो कि ऑलरेडी डिवाइन से कनेक्ट हो चुका है, तो ये चक्रा बताता है कि आपको आपकी intuition सुननी है और आपकी, आपको सिर्फ अपनी intuition ही नहीं बल्कि डिवाइन की वॉइस सुननी है कि डिवाइन आपसे क्या कहना चाहती है कि आपको आपकी लाइफ में क्या करना चाहिए और किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए। हो सकता है डिवाइन आपको ड्रीम्स में मिलते हों, अ, कुछ गाइडेंस, नंबर्स दिखते हों, फेदर्स दिखते हों, बर्ड्स दिखते हों, बटरफ्लाइज दिखते हों, तो आपको उस वॉइस को, उस डिवाइन की वॉइस को समझने की कोशिश करनी है कि आखिर वो क्या कह रही है एंड उसी के अकॉर्डिंग आपको अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है। तो एक तरह से जिन लोगों ने ये वाला पाइल सेलेक्ट किया है, पाइल वन, मुझे लग रहा है कि आप अपनी spiritual journey में काफ़ी अच्छी तरह से आगे बढ़ चुके हैं एंड जो थोड़ी सी प्रॉब्लम आती भी है उसमें डिवाइन आपको बहुत हेल्प करती है आगे बढ़ने में। और मुझे लगता है कि आप लोग जिस भी प्रॉब्लम को फेस कर रहे थे, वो सारी प्रॉब्लम्स आपकी बहुत जल्दी सॉल्व होने वाली हैं एंड ये प्रॉब्लम सॉल्व होती हुई मुझे दिख रही हैं, जो कि अराउंड अराउंड मैं कह सकती हूँ कि ये प्रॉब्लम्स आपके नेक्स्ट ईयर के मार्च या फिर अप्रैल तक सॉर्ट आउट हो जाएंगी। ठीक है, सो पाइल वन के लिए छोटी सी रीडिंग, I hope कि आप लोगों को कुछ क्लैरिटी मिली होगी। अगर मिली है तो please like, share, comment on this video and for personal readings you can book personal sessions. Bye for now, bless you everyone.
Hey welcome pile two जिन्होंने भी थर्ड आई चक्रा चूज़ किया है। हो सकता है कि आपको सिक्स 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 बहुत बार दिखता हो synchronicity होती हो। देखते हैं कि डिवाइन आपको क्या संदेश देना चाहती है, आपको क्या कहना चाहती है। एक तो मेरे डॉगी ने बहुत शोर मचा रखा है so sorry for this and आपके कार्ड्स बताते हैं the wheel of Fortune धर्म, ठीक है? आप जो हैं धर्म की राह पे आगे बढ़ चुके हैं, आप स्पिरिचुअलिटी की राह पे आगे बढ़ चुके हैं और आपकी journey में ऑलरेडी बहुत सारे ऐसे चेंजेस आने लगे हैं जो अभी तक आपने एक्सपेक्ट नहीं किए थे। आप पहले से काफ़ी बैलेंस होने लगे हैं। अगर अभी तक आपको रिस्पेक्ट नहीं मिलती थी तो आप लोगों को फैमिली से, अपने वेल विशर से और अपने सराउंडिंग से, अपनी सोसाइटी से एक रिस्पेक्ट मिलने लगी है। अगर अभी तक आपकी कोई वैल्यू नहीं थी तो अब आपकी वैल्यू इंक्रीज़ होने लगी है। अगर अभी तक आप सबकी सुन लेते थे तो अब ऐसा टाइम आ गया है आपकी life में कि लोग भी आपको सुनना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। एंड नेक्स्ट कार्ड आया है आपका जो कि बताता है मूव, ठीक है? तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी भी आपकी life में कुछ नेगेटिविटी है तो डिवाइन आपको गाइड कर रही है कि उस नेगेटिविटी से मूव हो जाओ, आगे बढ़ो और अपने आपका दिल जो कहता है उस राह पे आगे बढ़ो और अपने दिल की सुनो और और फैसला जो है अपने दिल के अकॉर्डिंग ही करो because आपका थर्ड आई चक्रा काफ़ी एक्टिवेट है और आप अच्छे और बुरे की समझ बहुत अच्छी तरह से कर सकते हो। आपको पता लग सकता है कि कौन पर्सन आपका भला चाहता है और कौन बुरा। तो जैसा आपका थर्ड आई चक्रा है एक्टिवेट है ऑलरेडी, काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है, तो आपको उसी के अकॉर्डिंग अपनी life में आगे बढ़ना है। अगर कोई पर्सन आपका बुरा चाहता है तो टाइम है यहाँ पे मूव ऑन करने का, नेगेटिविटी को रिमूव करने का। एंड नेक्स्ट आपका रेडर से कार्ड आया है जो कि बताता है, जो क्या है, जो कि है four of pentacles, five of wands, again four and five. आप लोग अपनी journey में डे बाय डे आगे बढ़ते ही जा रहे हो। And then ten, ten of pentacles. तो बहुत जल्दी आप अपनी ये journey जो है, spiritual journey जो है कंप्लीट कर लोगे। हो सकता है गाइस कि अभी भी इतना बैलेंस होने के बाद भी आप लोगों को ऐसा लगता हो कि किसी चीज़ पर आप बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं, ठीक है? किसी डिसीज़न पे या किसी रिलेशन पे या किसी फाइनेंस पे, किसी कैरियर पे, किसी मैटर पे आप बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं। को डिपेंडेंसी अभी भी बीच बीच में आ जाती है, जिसकी वजह से आप लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, आर्ग्यूमेंट्स हो जाते हैं, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, फैमिली में नहीं बनती है। बीच बीच में दोबारा से एक होता है कि लोग आपके विचारों को नहीं समझ पाते हैं। अभी भी बीच बीच में ये प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है आपके साथ। इवन पहले के कंपैरेटिवली आपकी लाइफ में काफ़ी चेंजेस हो रहे हैं बट स्टिल पुरानी एनर्जी लौट कर वापस आ रही है। तो यहाँ पे डिवाइन का आपका, आपके लिए मैसेज है कि जो लोग आपके फेवर में नहीं हैं, उन्हें इग्नोर करो, उन्हें रिलीज़ करो, उनसे मूव ऑन करो और तब तक करो जब तक वो आपकी इम्पोर्टेंस को समझ ना लें। आपके साथ वेल बिहेव से बात ना करें, आपके विचारों को रिस्पेक्ट ना दें, आपको रिस्पेक्ट ना दें, ठीक है? तो जिन्होंने भी ये ब्यूटीफुल सा third eye chakra card choose किया था पाइल टू, उनके लिए छोटी सी रीडिंग थी कि आप अपनी जर्नी में कहाँ हैं, क्या फेस कर रहे हैं। एंड मुझे लगता है कि आप लोग, लोगों का reunion अभी थोड़ा सा डिले होगा और ये डिले जो है ट्वेंटी टू तक, ईयर ट्वेंटी टू तक हो सकता है। तो आपको जो है अपनी अपनी डिवाइनली गाइडेड जर्नी में से नेगेटिविटी को जल्दी रिमूव करना है ताकि ये जो डिले हो रहा है, पोस्टपोनमेंट हो रहा है, ये ना हो और जल्दी आप लोगों का reunion रिकन्सिलेशन हो, ठीक है? Thank you so much for watching. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. And for more clarity, you can book your personal paid readings. Bye for now. Have a good day. Bless you everyone. Hey pile three, welcome here. जिन्होंने ये ब्यूटीफुल थ्रोट चक्रा चूज किया है, थ्रोट चक्रा कम्युनिकेशन को बताता है। देखते हैं कि क्या बताते हैं आपके कार्ड्स, देन हम डिफाइन करेंगे कि आपकी लाइफ कहाँ चल रही है, आप spiritual journey में क्या फेस कर रहे हैं, किस टाइम पर हैं। Shakti the empress, okay. And मुझे जो यहाँ पे लग रहा है एम्प्रेस का कार्ड देखकर कि आप लोगों का स्पिरिचुअल reunion काफ़ी नियर है, ठीक है। अगर आप लोग स्पिरिचुअली वर्क कर रहे हैं तो आप लोग काफ़ी बैलेंस हो चुके हैं। पहले जो बात आप लोग क्लियरली नहीं कर पाते थे वो बातें अब लोगों से आप क्लियरली करने लगे हैं। अब आपका थ्रोट चक्रा वेल बैलेंस है, आपको पता है कब क्या बोलना है, कैसे बोलना है, किस तरह से बोलना है। आप अपनी बात जो है बिना फियर के, बिना डर के राइट टाइम पे राइट जगह पर रख सकते हैं सामने और उस राह पे कॉन्फिडेंटली चल सकते हैं। आप लोगों ने बहुत पेन पास्ट में सहा है, बट अब आप लोग बहुत एक अच्छी वाइब्स में हैं। चारों तरफ आपके बहुत ब्राइटनेस है, बहुत अच्छी ऑरा है आपकी। लोग आपकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, आप पर बहुत ट्रस्ट करते हैं एंड आपके वेल विशर ही वेल विशर आपके आसपास हैं और ये वेल विशर हो सकते हैं डिवाइन, ठीक है। अब देखते हैं राइडर वेट कार्ड क्या कहते हैं। Two of swords and seven of swords, and last में the emperor ठीक है? राइडर वेट कार्ड मुझे बताते हैं कि जिन दो राहों में आप कंफ्यूज थे, ठीक है? जिन ड्यूअल चीज़ों को, जैसे कि मैंने आपको बोला कि पहले आप एक टाइम पे बात नहीं कर पाते थे और आपको लगता था कि उस टाइम मुझे ये बोल देना चाहिए था, उस टाइम पे मुझे ये डिसीज़न ले लेना चाहिए था। अब आप इन चीज़ों से बाहर निकल रहे हैं, ठीक है? पहले आपको लगता था कि लाइक आपकी एनर्जी बहुत हल्की फुल्की सी है, या फिर बोला जाए कि कभी तो आप एकदम किसी काम को करने के लिए पैशनेट हो जाते हैं और कभी आप बहुत आलसी हो जाते हैं। कभी आप में बहुत ज़्यादा चुस्ती आ जाती है, कभी बहुत ज़्यादा सुस्ती आ जाती है, आपके इमोशंस कंट्रोल में नहीं हैं, या फिर आपको लगता था कि आ, लोग आपको धोखा देते हैं तो किस पे ट्रस्ट करें या ना करें। लेकिन ये टाइम आपकी journey का ऐसा है जिसमें आप ट्रस्ट करते हैं, लोगों को समझते हैं, लोगों पे विश्वास करते हैं, सबसे ज़्यादा विश्वास आप खुद पे करते हैं। आप एक एम्परर की एनर्जी में हैं। अब आप वो करेंगे जो आपके लिए सही है, जो आपके समाज के लिए सही है, जो आपकी फैमिली के लिए सही है। अब आप अपनी journey के उस पॉइंट पे हैं कि जब आप सिर्फ अपना भला ही नहीं बल्कि अपने आसपास के सराउंडिंग का भला भी सोचते हैं साथ के साथ ही। अब आपको वो कोई रिश्ता नहीं रखना, ठीक है, जो आपको हर्ट करे, जो आपको परेशान करे, क्योंकि मुझे लग रहा है कि अब आप अपनी life में सिर्फ पीस चाहते हैं, सिर्फ शांति चाहते हैं, डिवाइन का साथ चाहते हैं एंड लोगों की हेल्प करना चाहते हैं। एंड मुझे लगता है कि आप लोग बहुत स्ट्रांगली अपने इस इन विचारों पर आगे बढ़ भी रहे हैं। और बात किया जाए कि आप लोगों का reunion kab tak hoga, अगर आप लोग अपने पार्टनर से सेपरेशन फेज़ में हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोगों का reunion जो होगा वो होगा नेक्स्ट ईयर में अक्टूबर तक, ठीक है। नेक्स्ट ईयर में अक्टूबर तक आप लोगों का reunion होगा। एंड इस बार आपका पार्टनर आपकी तरफ एक कॉन्फिडेंट वाला कॉन्फिडेंस वाला स्टेप लेगा, एक ऐसा बोल्ड स्टेप लेगा कि जिसके बाद वो दोबारा पीछे नहीं हटेगा, चीज़ें छुपाएगा नहीं, थर्ड पार्टी को चूज़ नहीं करेगा, दो राहों पे सवार नहीं होगा, ठीक है। तो ये थी पाइल थ्री की रीडिंग, जिन्होंने पाइल थ्री थ्रोट चक्रा को चूज़ किया है। आप बहुत पास हैं reunion के। हो सकता है अगर आप लोग प्रेग्नेंट हैं तो एक आपका चाइल्ड जो आएगा वो आपका रिकन्सिलेशन reunion करवाएगा, ठीक है। तो बहुत पॉजिटिव चांसेस हैं आपको आगे मिलने के। सो पाइल थ्री की रीडिंग I hope कि आप लोगों को पसंद आई हो, आप लोगों से रेजोनेट की हो। अगर की है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। If you like don't forget to thumbs up and share this in your group, ठीक है। फॉर मोर क्लैरिटी आप लोग पर्सनल सेशंस बुक करवा सकते हैं। बाकी bless you everyone, take care and अपनी journey में इसी तरह से आगे बढ़िए। Bye, have a good day.